Hello everyone, welcome back to my channel Pink's Innovation. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज भी मैं आपके लिए बहुत ही यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आई हूँ जो आपके घर के कामों में आपकी मदद करेंगे और आपके समय और पैसे की बचत भी करेंगे। तो पहली टिप्स है फ्रेंड्स मेरी ये वाली स्प्रिंग अनियंस को लेकर। फ्रेंड्स, स्प्रिंग अनियन की सीज़न है और इसकी ज़रूरत हमें बहुत सारी डिशेस में पड़ती ही रहती है, बट हमें थोड़ी बहुत ज़रूरत पड़ती है तो इसके लिए हम मार्केट तो जा नहीं सकते हैं। तो इसे किस तरीके से मैं स्टोर करके रखती हूँ ताकि मैं जब भी मुझे कोई चाइनीज़ डिश बनानी रहती है तो मैं उसे निकाल कर यूज़ कर लेती हूँ। तो उसके लिए फ्रेंड्स क्या करना है, आपको इसे अच्छी तरीके से वॉश करके अच्छे से सुखा के रख लेना है और उसके बाद इसे खूब अच्छे से बारीक चॉप कर लेना है। तो ये देखिए मैंने ये बारीक आधा चॉप कर लिया, इसमें वाइट पोर्शन अलग हो गया है और ये ग्रीन वाला पोर्शन अलग हो गया है। तो मुझे ग्रीन पोर्शन की ज़रूरत ज़्यादा पड़ती है फ्रेंड्स, तो इसे मैं क्या करूँगी, एक बोल ले लूँगी ग्लास का और टिश्यू पेपर डाल के इसे मैं रख दूँगी। उसके बाद फ्रेंड्स इसे आप जितने दिन चाहो, दस दिन तो कहीं नहीं गया आपका, आराम से आप इसे अपनी डिशेस में यूज़ कर सकते हो, आपको तुरंत मार्केट नहीं जाना पड़ेगा। तो ये देखिए ये मैंने रख लिया है, अब मैं कोई भी डिश बनाऊंगी तो उसमें यूज़ कर सकती हूँ। और जो वाइट पोर्शन है इसके मैं बना लूँगी सब्जी। तो इस तरीके से आप भी अपने घर में स्प्रिंग अनियंस को स्टोर करके रख सकते हो और जब भी आपको यूज़ करना है आप इसे यूज़ कर सकते हो। तो आई होप आपको ये टिप्स पसंद आई होगी, तो ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स, और ये बहुत अच्छे से फ्रेश बने रहते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स मेरी अगली टिप्स है चेन को लेकर। हमारे जो पर्स होते हैं लेडीज़ के, जो चेन होती है वो मोस्टली कभी-कभी ख़राब हो जाती है, तो हमें इसे लेके दुकानदार के पास भागना पड़ता है। तो इससे आपको क्या करना है, एक क्रेयॉन्स मतलब मोम ले लेनी है और मोम को आपको थोड़ा सा इसमें घिस लेना है। घिसने के बाद आप देखोगे आपका जो चेन है वो एकदम स्मूथली खुलना शुरू हो जाएगा। तो ये बहुत अच्छी टिप्स है। मोस्टली जो छोटे बच्चे होते हैं फ्रेंड्स, उनकी जो बैग्स की चेन होती है वो बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। तो आप मार्केट ले जाने के बजाय आप घर में इसे करिए, आपका जो चेन है वो ठीक हो जाएगा और आपके पैसे की बचत भी होगी। तो आई होप आपको ये टिप्स पसंद आई होगी। चलिए बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट टिप्स की तरफ, जो है बच्चों को लेकर। तो फ्रेंड्स बच्चे जो होते हैं वो अक्सर जो पेन का यूज़ करते हैं ना, वो हाथों को अपने गंदा कर लेते हैं, कभी पैर में भी गोजा-गाजी कर लेते हैं। मेरी बेटी तो बहुत करती है और इसे छुड़ाना ना बहुत ज़्यादा मुश्किल टास्क हो जाता है। तो इसे छुड़ाने के लिए मैं आपके साथ बहुत अच्छा एक टिप शेयर करूँगी। आपको करना क्या है, थोड़ा सा ले लेना है कोकोनट ऑयल, ठीक है, और कोकोनट ऑयल को आपको अपने हाथ में डाल के कुछ देर तक इसको मसाज करना है। मसाज करने के बाद फ्रेंड्स आप देखेंगे जो निशान होता है पेन का, चाहे वो रेड हो, ब्लू हो, कोई भी हो, वो आपका बड़े इजीली छूट जाता है। आपको कोई भी साबुन या सर्फ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सिर्फ ये ऑयल जो होता है आपका सारा क्लीनिंग का काम कर देता है। तो अभी मैं आपको करके क्लीन करके दिखाती हूँ, आपको खुद पता चल जाएगा।
तो ये देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से मेरा क्लीन हो गया है, आप देख सकते हो। तो इस तरीके से ये बहुत बड़ी टेंशन रहती है पेन के निशान को साफ़ करने की। तो इस तरीके से आप इसे बड़े आसानी से साफ़ कर सकते हो। तो आई होप आपको मेरी ये टिप्स पसंद आई होगी। पसंद आए तो एक लाइक they दीजिएगा। फिर इसके बाद बढ़ते हैं फ्रेंड्स हम अपनी नेक्स्ट टिप्स की तरफ, जो है कपड़ों को लेकर। मैंने फ्रेंड्स कपड़ों को फ्रीजर में रखा है और क्यों रखा है वो मैं अभी आपके साथ शेयर करूंगी। फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा रीज़न है, हम अगर अपने कपड़ों के कलर को बहुत लंबे समय तक रखना चाहते हैं, उसकी स्टिचिंग को लंबे समय तक अच्छे से रखना चाहते हैं, तो ये टिप्स आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। फ्रेंड्स कोई भी न्यू कपड़े होते हैं उसके जो कलर होते हैं अगर बहुत जल्दी फेड हो जाते हैं और उसकी जो स्टिचिंग है वो भी निकलने लगती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, कोई भी न्यू कपड़े हैं उसे पॉलीथीन में डाल के ना अगर आप कुछ घंटों के लिए फ्रीजर में रख देंगे ना तो आपके जो कपड़ों की सेल्फ लाइन है वो काफ़ी बढ़ जाती है, उसका जो कलर है वो काफ़ी पक्का हो जाता है और जो स्टिचिंग होती है वो भी मजबूत हो जाती है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा ये वाला टिप्स। तो जब भी कोई नई कपड़े आ रहे हैं, जीन्स है या कोई भी कपड़ा है, उसे आप पॉलीथीन में डालकर फ्रीजर में रख दीजिए। फिर आप देखना आपके जो जीन्स के कलर हैं वो जल्दी फेड नहीं होंगे, लंबे समय तक चलेंगे और आपका जो कपड़ा है उसकी सेल्फ लाइन बढ़ जाएगी। तो ये बहुत ही कारगर टिप्स है फ्रेंड्स, इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। ये जो छोटे छोटे टिप्स होते हैं फ्रेंड्स, जो हैक्स होते हैं, वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होते हैं। वो हमारे समय और पैसे की दोनों की बचत करते हैं। तो आप ये टिप्स ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि सबके लिए भी ये यूज़फुल टिप्स हो सके। तो फ्रेंड्स प्लीज़ जो भी चैनल पर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसी तरीके के अमेजिंग टिप्स एंड ट्रिक्स मैं अपने चैनल पर लाती रहती हूँ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है। तो आपका सबसे फेवरेट टिप्स कौन सा है फ्रेंड्स, मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और मुझे इंस्टा पे ज़रूर फॉलो करिएगा, लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे देती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं हम अपने लास्ट टिप्स की तरफ, जो है जो घर की जो वेस्ट चीज़ें होती है, जैसे कि बॉटल हो गई या कप हो गई जो ख़राब हो जाते हैं। जैसे ये कप मेरा थोड़ा सा लीक हो रहा था, ये वाले कप का हैंडल टूट गया था, बट इसका प्रिंट बहुत अच्छा था। तो देखिए मैंने किस तरीके से इसको यूज़ किया है। इसमें मैंने अपने कुछ कॉस्मेटिक्स, लिपस्टिक्स या eye shade, eye palettes, eye shadows जो होती है, पेंसिल्स, वो सब रखी हुई हैं। ये बॉटल का कट करके मैंने डीआईवाई आपके साथ शेयर किया हुआ था। देखिए इसमें मैंने अपने सारे रबर रखे हुए हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके की चीज़ों को हमें अपने घर में यूज़ करना चाहिए क्योंकि इससे सामान हमारे बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाते हैं। उसके बाद ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा कपूर का डब्बा था, इसे भी मैंने वॉश करके इसमें सारे सेफ्टी पिन्स को रख दिए हैं। और सेफ्टी पिन की ज़रूरत हमें मोस्टली पड़ती रहती है, इसीलिए इसे मैंने एकदम फ्रंट पे रखा हुआ है। तो इस तरीके से आप अपने घर के डब्बों से, देखिए कॉफ़ी मग का डब्बा है, इससे भी मैंने ऑर्गेनाइज़र बना लिया है। इस पर अपने सारे बीबी क्रीम, सीसी क्रीम या फाउंडेशन सब रख दिया है। फ्रेंड्स, इससे क्या होता है, आपकी चीज़ें आपको फटाफट मिल भी जाती हैं और चीज़ें हमारी व्यवस्थित रहती हैं। तो आप भी अपने घर की सारी चीज़ों को इस तरीके से ऑर्गेनाइज़ कर सकते हो घर की वेस्ट चीज़ों से ही। और आप चाहो फ्रेंड्स तो इसे डेकोरेट भी कर सकते हो, कलर पेपर से, स्टिकर से, पेंट से। मैंने डेकोरेट नहीं किया है, मैंने आपको बस बेसिक सा आइडिया दिया है। तो इसी तरीके से आप अपने घर को सजा सकते हो, ऑर्गेनाइज़ कर सकते हो और अपने घर के पैसों की बचत भी कर सकते हो। तो आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करेगा। मिलेंगे कल नई वीडियो में। Thank you so much for watching my video. Bye bye and take care.